Hello students, Jagriti online classes पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं class ninth exercise 13.5 of the surface area volume. अब हम बात करेंगे इसके अंदर क्यूबॉइड की। तो पहले कहते हैं सर क्यूबॉइड तो हम पहले कर चुके हैं, लेकिन now this time we will going to deal with volume, volume of cuboid. तो सबसे पहले बात करते हैं सर क्यूबॉइड का शेप। क्यूबॉइड का शेप मेरे पास रह जाएगा ऐसा, ठीक है। इसमें मैंने बताया था this will be length, this will be breadth and this will be height, ठीक है। अगर मैं इस क्यूबॉइड को मुझे क्यूब में कन्वर्ट करना है, किसमें कन्वर्ट करना है, क्यूब में, तो मुझे क्या करना है, बस इसकी सारी साइजेस सेम लेनी है, सारी मतलब सारे डायमेंशन सेम ले लिए, तो ये भी ए हो जाएगा, ये भी ए हो जाएगा और ये भी ए हो जाएगा। क्योंकि अब मैं इसको लेंथ लिखूं, ब्रेथ लिखूं, हाइट लिखूं, क्या लिखूं, तो अगर ये मेरे तीनों सेम हो जाएंगे तो देखिए अगर वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड होता है मेरे पास L into B into H, ठीक है, तब मैं बात करता हूँ वॉल्यूम ऑफ क्यूब की। वॉल्यूम ऑफ क्यूब में एल भी मेरे ए के बराबर है, बी ब्रेथ भी मेरे ए के बराबर है और हाइट भी मेरे ए के बराबर है, तो ये हो जाती है मेरे ए का क्यूब। क्या हो जाएगा, ए का क्यूब। तो बस ये ध्यान रखना है, volume of cuboid is equal to L into B into H and volume of cube is equal to A का क्यूब, ठीक है class. Okay, now we are heading for the exercise. तो सबसे पहला क्वेश्चन हमें क्या देता है, अ मैच बॉक्स मेजर्स। तो हमें देखो बेटा, मैंने आपको हमेशा बताया मेंसुरेशन के अंदर जब भी आपको कोई वैल्यू दे रखी हो तो उसे साइड में लिख लीजिए ताकि गलती ना हो। And height is equal to 1.5 centimetre. What will be the volume of the packet containing 12 such boxes? तो देखिए पहले आप निकालिए volume of match box. Volume of match box कितनी हो जाएगी बेटा, L into B into H, L into B into H. What was your L? L into 2.5 into 1.5. तो जब मैं 4 को 2.5 से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास आ जाएगा 10, और 10 into 1.5 करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा 15 सेंटीमीटर क्यूब। अब क्यूब क्यों आ रहा है? Because we are dealing in cube, we are dealing in volume. Volume में जब भी डील करेंगे तो हमारे पास यूनिट पे क्यूब जरूर आएगा। अब मैं बात करता हूं volume of 12 match box. Match box मतलब तीली, तीली की डिब्बी, माचिस। तो ये हो जाएगी 12 इंटू 15 और ये हो जाएगा मेरे पास 180 centimetre cube. 12 into 15 will be 180 centimetre cube. ठीक है बेटा, बहुत सिंपल से क्वेश्चन है। Now we are heading for the next question. मैंने आपको बोला था जब मेरा चैप्टर शुरू हुआ था, मैंने आपको क्लियरली बोला था कि अगर आपको फॉर्मूले लर्न है, तो कहीं नहीं अटकोगे। सो क्लास फिर कह रहा हूं, क्वेश्चन चैप्टर शुरू करने से पहले फॉर्मूलों को अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। अगर थोड़ा समझना है तो मैंने हर वीडियो के अंदर जो भी फॉर्मूले मेरे यूज़ हुए हैं वो मैंने अच्छे से समझाए हैं, वो कैसे आए, कैसे बने हैं, तो आप एक बार वो देख लोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और फॉर्मूले लर्न होते ही आपके इस पूरे चैप्टर में full out of full marks आएंगे। अब मैं बात करता हूं, a cuboidal water tank is length is 6 meter, breadth is 5 meter and the height is 4.5. Depth means depth or deep or height are the same thing. How many liters of water? देखिए बेटा क्वेश्चन दे रखा है मीटर में और आंसर पूछा है लीटर में, तो आपका बस एक होता है 1 metre cube is equal to 1000 litre. Question में आपको हिंट दे रखा है और ये आपको याद रखना है, 1 metre cube is equal to 1000 litre. तो पहले मैं volume of, volume of water tank निकाल लेता हूं। Six into five into four point five. तो देखिए बेटा सिक्स इंटू फाइव कितना हो गया, थर्टी, थर्टी इंटू फोर पॉइंट फाइव, तो पैंतालीस पैंतालीस नब्बे नब्बे और ये हो गया मेरे पास वन थर्टी फाइव। कितना है बेटा, वन थर्टी फाइव मीटर क्यूब। अब आपको क्वेश्चन में क्लियरली दे रखा है, आपको क्वेश्चन में क्लियरली दे रखा है 1 metre cube is equal to 1000 litre, और मुझे आंसर चाहिए लीटर्स में, तो वन थर्टी फाइव इंटू थाउजेंड, तो ये मेरा आंसर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, लीटर्स में। तो देखिए 1 3 5 1 2 3, तो एक लाख पैंतीस हजार, एक लाख पैंतीस हजार लीटर पानी इस किस में आएगा, इस टैंक के अंदर आएगा। ठीक है बेटा, वैसे अगर देखा जाए तो 6 मीटर, 5 मीटर और 4.5 मीटर होती भी काफी बड़ी है। ठीक है बेटा, ये काफी बड़ी टंकी भी रहेगी। Okay, now we are heading for the next question. Next question हमें क्या कहता है, A cuboidal vessel is 10 meter long. Cuboidal vessel is 10 meter long, 8 meter wide, and height is considered to be h. Height मैंने क्या मान ली, h मान ली। How high must it to be made to hold the volume of 380 cubic? Okay, volume दे रखी है मुझे, volume is 380 cubic meter, मतलब मीटर के ऊपर क्यूब का साइन। ठीक है बेटा, ओके। तो क्लास वॉल्यूम आपको पता है, वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है L into B into H is equal to 380। L की वैल्यू कितनी हो गई बेटा, 10 मीटर।
ब्रेथ की वैल्यू कितनी हो गई? 8 मीटर, हाइट कितना है और ये हो गया 380। तो एच की वैल्यू कितनी आई बेटा? 380 अपॉन 10 इंटू 8। तो देखिए क्लास, 0 से 0 कैंसिल हो गया, 38 हो गया मेरा कितना? 19, 8 हो गया मेरे पास 4। अगर मैं 4 को 19 से डिवाइड करता हूँ तो मेरे पास आंसर आएगा 4.75 मीटर। एच की वैल्यू कितनी आएगी? 4.75 metre will be my answer. ठीक है क्लास, ओके। तो इस तरह से मेरे पास इतनी हाइट मेरे पास इसकी रहेगी। Okay, now we are heading for the next question. Next question हमें क्या कहता है? Find the cost of digging. Digging मतलब खोदना। मैं कुछ क्यूबॉइडल पिट खोद रहा हूं, मतलब क्यूबॉइडल खड्डा खोद रहा हूं। पता नहीं क्यूबॉइडल खड्डा कैसे खोदते हैं, बट जैसे भी खोद रहा है खोदने दीजिए, अपने क्या है। 8 मीटर लॉन्ग, ठीक है जी, ये हो गया मेरे पास 8 metre long, 6 metre broad, ये हो गया मेरे पास 6 metre broad and 3 metre deep. Okay, length into breadth into height तीनों दे रखी है। एट द रेट ऑफ 30 रुपए पर मीटर क्यूब, मतलब 1 मीटर क्यूब खोदने के 30 रुपए ले रहा हूं, तो वॉल्यूम निकाल दीजिए आप, बस सिंपल सा क्वेश्चन है। Volume is equal to L into B into H and this will be 8 into 6, 6 into 3। तो देखिए क्लास, 8 6 इंटू 3 कितना हो गया? 18, 8 इंटू 16 कितना होगा जल्दी से बताइए। 8 इंटू 18, सॉरी 8 इंटू 18, तो ये हो गया मेरे पास 64 का 6 और ये हो गया 144, 144 मीटर क्यूब। कितना आ गया? 144 मीटर क्यूब, तो काफी खोद दिया भाई। ओके, अब मेरी बात है कॉस्ट। कॉस्ट कितनी है भाई? टोटल एरिया कितना, टोटल वॉल्यूम कितनी खोदी है? 144, ओके 144, और कॉस्ट कितने ले रहे हैं? 30 रुपए। तो देखिए बेटा 144 इंटू 3 कितना हो जाएगा? 12, 13 और ये 432, 4320 रुपीज। रुपीज का सिंबल आगे आता है तो आप थोड़ा सा ध्यान से लगाना। कितना आएगा? 4320 रुपीज। और वैसे अगर सोचा जाए ना बेटा, ये खड्डा काफी लंबा है, मतलब एक प्लॉट खा जाएगा पूरा, तो इतने के लिए तो ठीक ही रेट पे खोद रहे हैं। हमारा पता नहीं CBSE एनसीईआरटी की बुक के अंदर पता नहीं प्राइसेस इतनी कम क्यों, आई थिंक 10 साल पुरानी बुक है इसलिए 10 साल तो कम से कम हो गए होंगे इस बुक को। ठीक है क्लास, ओके। नाउ अब हम बात कर रहे हैं, ये मेरे पास रुपए मांगे थे और हमने रुपए बता दिए। अब हम बात कर रहे हैं next, that is question number 5। Question number 5 क्या कह रहा है, पहले आप अच्छे से क्वेश्चन को समझिएगा फिर हम उसे करने की कोशिश करेंगे। The capacity of a cuboidal tank is 5000 litre of water. Okay, volume किसमें दे रखी है? लीटर में, ध्यान रखना बेटा, volume is given in litre.
Volume is given in litre, ठीक है, ओके। अब हम बात करते हैं find the breadth of the tank, find the breadth, तो ब्रेथ मुझे निकालनी है, तो लेंथ कितनी दे रखी है मुझे 2.5 मीटर, और लेंथ मुझे गिवन है 2.5 metre and height, depth means height, that is 10 metre. Okay class, अब मेरी बात सुनिए, पहले मैं एक चीज़ कहता हूँ, पहले आप इसको भी क्या कीजिए मीटर क्यूब में कन्वर्ट कीजिए। तो आपको मैंने अभी बताया था 1 metre cube is equal to 1000 litre, I think just पिछले एक दो क्वेश्चन में ही बताया था। तो ऐसा करते हैं इसको 1000 से डिवाइड कर देते हैं, तो ये हो जाएगा मेरे मीटर क्यूब में, तो ये आंसर आ जाएगा 50 मीटर क्यूब। ठीक है क्लास, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, L into B into H. L कितनी है बेटा 2.5, ब्रेथ मुझे नहीं पता, और हाइट कितनी है मेरे पास 10, तो जस्ट भेज दीजिए वहां पे 50 अपॉन 2.5 इंटू 10, 0 से 0, ये 1 टाइम और ये 2 time, so my breadth is 2 metre, मतलब 2 मीटर चौड़ी टंकी है। 1 मीटर अप्रोक्सीमेट इतना होता है, तो आप थोड़ा इससे ज़्यादा और मान लीजिएगा, तो टंकी भी काफ़ी चौड़ी है। ठीक है बेटा, 50,000 लीटर is काफ़ी अच्छा है। ओके, अब मैं बात कर रहा हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या कहता है, a village having a population, okay काफ़ी पॉपुलेशन है विलेज की, a village having a population of 4000, okay तो पॉपुलेशन पहले लिख देते हैं अपन, पॉपुलेशन हो गई मेरे पास 4000 पीपल, 4000 लोग हैं। Requires 1 litre water per head requirement, तो मैं लिख रहा हूं पर हेड मतलब एक इंसान की, पर हेड मतलब एक सर की नहीं, एक इंसान की रिक्वायरमेंट कितनी है, एक इंसान की रिक्वायरमेंट कितनी होगी क्लास, 150 लीटर ऑफ पानी। It has a tank, okay मतलब गवर्नमेंट ने गांव में एक पीली टंकी, आपने देखा होगा काफी वाटर टैंक बने होते हैं बड़े बड़े, उसके अंदर volume of tank, volume of tank क्या होगा, L into B into H, ये कितना हो जाएगा 20 इंटू 15 इंटू 6, ये हो गई मेरे पास मीटर में है, पूरा मीटर में दिया हुआ है, ध्यान रखना। अब ये कह रहा है for how many days, okay इस टंकी में जो पानी आएगा वो कितने दिनों के लिए चलेगा। तो पहले मुझे बताओ रिक्वायरमेंट, गांव के एक आदमी की एक दिन की रिक्वायरमेंट 150 लीटर है, तो पहले पूरे गांव की तो रिक्वायरमेंट पता करें। सो, uh, requirement of village for one day, एक दिन की रिक्वायरमेंट कितनी है? तो देखिए बेटा टोटल पॉपुलेशन कितनी है, चार हजार इंटू डेढ़ सौ लीटर, चार हजार इंटू डेढ़ सौ लीटर, तो कितना आ गया ये, चार इंटू पंद्रह हो गया आपके पास साठ, फिर ये जीरो, फिर ये तीन जीरो, तो कितनी रिक्वायरमेंट आ गई बेटा आपकी, sixty thousand, six lakh litre. कितना आया, सिक्स लाख लीटर, मतलब छह लाख लीटर पानी एक दिन की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, ओके। अब हम बात करते हैं बेटा, वो मेरे पास मीटर क्यूब में चल रहा है, वो मेरे पास मीटर क्यूब में चल रहा है और ये मेरे पास लीटर में चल रहा है। तो ऐसा करें भाई, किसी ना किसी को तो कन्वर्ट करना ही पड़ेगा आपको, क्योंकि आप मीटर क्यूब को लीटर से डिवाइड नहीं करते। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको six lakh divided by one thousand, किससे डिवाइड कर दिया, वन थाउजेंड, तो वन, तो ये मेरे पास आ गया मीटर क्यूब, मतलब छह सौ मीटर क्यूब पानी एक दिन की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, सो तो कितने दिन पानी की टंकी चलेगी, आ, number of days tank will provide water, कितने दिन तक पानी की टंकी पानी प्रोवाइड करेगी? तो देखिए बेटा बड़ी वाली वॉल्यूम कितनी है, बीस इंटू पंद्रह इंटू छः अपॉन छः सौ। ठीक है क्लास, देखिए आप खुद समझ लीजिए, ये पूरे पानी के टंकी के भाई कितना पानी है मेरे पास, इतने लीटर पानी है, एक दिन की रिक्वायरमेंट क्या है उसे डिवाइड कर दीजिए, एक दिन की गांव की रिक्वायरमेंट क्या है उसे डिवाइड कर दीजिए। तो देखिए क्लास क्या क्या कैंसिल हो रहा है, जीरो से जीरो हो गया, ये हो गया सिक्स वन टाइम्स और ये हो गया टेन टाइम्स। ठीक है, फाइव की टेबल आती है, ये हो गया टू टाइम्स और ये हो गया थ्री टाइम्स, टू से two cancel, your answer is three days. मतलब जो टंकी गवर्नमेंट ने बनाई है, वैसे पानी तो डेली आता होगा टंकी के अंदर, कभी-कभी एक एक दिन का अल्टरनेट कर देते हैं, तो टंकी तो पानी में डेली, पानी के अंदर तो टंकी के अंदर तो पानी डेली आएगा गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन ये टंकी अगर एक बार फुल कर दी जाती है तो वो गवर्नमेंट को तीन पूरे दिन, विलेज को पूरे तीन दिन तक पानी प्रोवाइड कर सकती है। ठीक है बेटा, okay. Now we are heading for the next question. Next question, एक चीज ध्यान रखना बेटा, जब भी आपसे नंबर पूछा जाए, जब भी आपसे नंबर पूछा जाए तो हमेशा ध्यान रखना बड़ी वॉल्यूम, बड़ी वैल्यू अपॉन छोटी वैल्यू। बड़ी वैल्यू किसकी थी, टंकी के कैपेसिटी की, छोटी रिक्वायरमेंट किसकी थी, आ, विलेज की एक दिन की। तो बड़ी वैल्यू अपॉन छोटी वैल्यू करके हमेशा आपके पास आंसर आ जाता है। जब भी नंबर पूछा जाए, किसी भी चीज का नंबर पूछा जाए तो आपको एक बड़ी वैल्यू और एक छोटी वैल्यू दी जाती है, आप उसको डिवाइड कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ गोडाउन मेजर्स दिस, तो volume of godown वॉल्यूम ऑफ गोडाउन कितनी है बेटा? 40, length into breadth into height, तो 40 इंटू 25 इंटू 10, बाद में मल्टीप्लाई कर देंगे। अब ये कह रहा है find the maximum number of wooden crates, मतलब वो जो लकड़ी के क्रेट्स होते हैं ना, कैरेट भी कहते हैं काफी लोग, क्रेट्स, वो जो उसके अंदर रखे जा सकते हैं। तो बस volume of wooden crates is equal to 1.5 into 1.25 into 0.5, ठीक है। तो मैंने जब आपको बोला वो नंबर, जब भी नंबर पूछे जाए, number of wooden crates that can be placed, that can be placed in godown, इतनी थ्योरी पहली बार लिखी है, is equal to volume of godown, बड़ी वॉल्यूम किसकी होगी? गोडाउन की, upon volume of one wooden crate. भाई बड़ी वॉल्यूम किसकी है? गोडाउन की, छोटी वॉल्यूम किसकी है? क्रेट्स की। तो रख दीजिए four zero into twenty five into ten upon one point five into one point two five into zero point five. सारे डेसिमल हटा देते हैं, सारे डेसिमल हटा देते हैं, तो हमारे पास क्या आंसर आएगा देखिए। मैंने ये डेसिमल हटा दिया तो ऊपर आ गया 10, मैंने ये डेसिमल हटा दिया तो ऊपर आ गया 100, और मैंने ये पॉइंट हटा दिया तो ऊपर आ गया 10। देखिए बेटा इसके नीचे आएंगे वो ऊपर चले जाएंगे, ठीक है, ओके। अब क्या कैंसिल हो रहा है, तो देखिए सबसे पहले 25 1 टाइम्स, 125 5 टाइम्स, ठीक है। अब बात करते हैं सर 10 की टेबल में, 10 की टेबल में ये कितनी बार जाएगा मेरे, 10 5 1 टाइम्स, 10 2 टाइम्स, ठीक है, okay. What, what else is getting cancel, 5 1 times, 5 2 times, okay. 5 की टेबल से और कैंसिल करते हैं, ये कितना हो गया 2 टाइम्स और ये हो गया 3 टाइम्स, ओके। डेसिमल में 3 आ गया, अपॉन में 3 आ गया, चलो ठीक है। तो अब देखिए बेटा मेरे पास क्या क्या बचा, 40 into two into two four hundred into two, okay, काफ़ी बड़ी वैल्यू आई है। Okay, just let me check, सारे मीटर में थे, ये भी मीटर, ये भी मीटर, ये भी मीटर, 1.5, 1.25, 0.5, सारे मीटर में थे, कोई दिक्कत नहीं है। 40 इंटू पच्चीस इंटू दस, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्या रह गया मेरे पास, 3, ठीक है क्लास। अब इसको और मल्टीप्लाई कीजिए, 4 into four sixteen, sixteen into two, four into four sixteen, sixteen into two thirty two, ये एक जीरो, पीछे के दो जीरो ये रहे, तो divided by 3। So 32,000 divided by 3, 32,000 जब आप 3 से डिवाइड करोगे तो मेरे पास आएगा आंसर अप्रोक्सीमेट 16,000 के बराबर आएगा। किसके बराबर आएगा? अप्रोक्सीमेट 16,000 के बराबर आएगा। ठीक है बेटा, ओके, जस्ट वेट। यहाँ पे कोई ना कोई लफड़ा है। I think this should not be the 40। यहाँ पे मेरे पास क्या होना चाहिए? 60 होगा क्लास। तो देखिए मेरे पास जो बुक है उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। यहाँ पे क्या होगा? 60 होगा। क्या होगा? 60। तो ये 60 होगा तो यहाँ पे 6 हो जाएगा, यस और नो? ये भी 6 हो जाएगा, ये 6 हो जाएगा, तो ये three one times, three one times and this will be 20 times. तो मल्टीप्लाई कीजिए, 20 into four forty, forty into two sixty, one six zero, सोलह हजार बॉक्सेस। आप अपनी बुक में प्लीज चेक कर लेना, अगर आपके यहाँ पे, अगर आपके भी यहाँ पे 40 दे रखा है, so make it 60 into twenty five into ten, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? ये 60 हो जाएगा। A correction is there, is it fine बेटा? Okay, so now we have completed question number 7। Now we are heading for question number 8। Question number 8 क्या कह रहा है? A solid cube of side 12 centimetre. भाई सॉलिड क्यूब है तो क्यूब की साइड तो सारी बराबर होती है, ये भी 12, ये भी 12, ये भी 12। Is cut into 8 cubes of equal volume. Okay, इसके 8 क्यूब काटे, पता नहीं कैसे काटे हैं बट जैसे भी काटे काट दिए। तो what will be the side of the new cube? Okay चलो, सो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सीधा करते हैं इसको। Volume of bigger cube is equal to 8 into volume of smaller cube. तो नए छोटे कटेंगे। ओके, सो लेट, तो यहाँ पे लिख देते हैं लेट द स्मॉलर क्यूब, जो छोटा वाला क्यूब है ना बेटा, उसकी साइड को मान लिया मैंने x। क्या मान लिया? x। तो वॉल्यूम ऑफ बिगर क्यूब कितना होता है? क्यूब के वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? साइड क्यूब। तो ये हो गया मेरे पास 12 का cube is equal to 8 into x का क्यूब, उसका भी वॉल्यूम यही रहेगा। तो देखिए क्लास, इस 8 को इसका अपॉन में भेज दीजिए, 12 का cube upon 8 is equal to, okay मैंने इसको लिखा 12 into twelve into twelve upon eight is equal to x का cube. So now class look at, इसको कैंसिल कैसे करेंगे देखिए, आप कैंसिल तो बस एक से ही कर सकते हो, लेकिन मैं कैसे करूंगा देखिए, 2 ये हो गया 4 टाइम्स और ये हो गया आपके 6 टाइम। अब नेक्स्ट इससे कैंसिल करता हूँ, ये हो गया 2, ये हो गया 6 टाइम, ये हो गया 2 और ये हो गया आपके 6 टाइम। तो देखिए क्लास, ये हो गया 6 का cube is equal to x का क्यूब, 6 का cube is equal to x का क्यूब, यानी आपके पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई, X की वैल्यू आ गई आपके पास six centimetre. This is the side. ये कितनी आ गई मेरे पास, क्यूब की साइड आ गई, ठीक है। ओके, अब नेक्स्ट पार्ट मुझसे क्या पूछा गया, find the ratio between their surface areas. तो ratio surface area of bigger cube upon surface area of smaller cube. तो सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है क्लास, सिक्स साइड स्क्वायर, और यहाँ पे इसकी साइड कितनी है बेटा, यहाँ पे इसकी साइड थी मेरे पास ट्वेल्व का स्क्वायर, और ये हो जाएगा सिक्स इंटू सिक्स का स्क्वायर। तो सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया, twelve into twelve upon six into six, ये वन टाइम, ये टू टाइम, ये वन टाइम और ये two time. So your answer will be four ratio one. अगर बड़े वाले का पहले पूछा गया है तो मेरा हो जाएगा ये फोर रेशियो वन, ठीक है क्लास। ओके, सिक्स सेंटीमीटर भी आ गया और फोर रेशियो वन भी आ गया। तो इसके साथ हमारा ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। Now we are heading for the last question of the exercise. Last question क्या कहता है हमें, अ रिवर थ्री मीटर डीप, एक नदी है, पता नहीं क्यूबिकल कैसे बोली गई है इन लोगों ने, पता नहीं नदी को कैसे बनाऊं क्यूब, बस ठीक है मैं तो मेरे क्यूबॉइड ही बना लेता हूँ। ओके, मान लीजिए इसके अंदर एक नदी फ्लो करते आ रही है, कोई कैनाल है ऐसा समझ लीजिए, आ, थ्री मीटर डीप, तो तीन मीटर डीप है, फोर्टी मीटर वाइड, नदी चौड़ी कितनी है बेटा, फोर्टी मीटर वाइड। अब मैं बात कर रहा हूं इस फ्लोइंग, ओके मुझे लेंथ नहीं दे रखी, लेंथ मुझे नहीं दे रखी है, ओके तो सर अब क्या करें, कोई बात नहीं, वेट कीजिए, क्वेश्चन में दे रखा होगा। Is flowing at the rate of two kilometre per hour, दो किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रही है। तो टू स्पीड कितनी दे रखी है क्लास, टू किलोमीटर पर आवर। तो देखिए क्लास मुझसे पूछा गया एक मिनट में, तो पहले से स्पीड को कन्वर्ट करूं टू, देखिए सारे डायमेंशंस मुझे किसमें दे रखे हैं, मीटर में, तो मैंने किलोमीटर को भी कर दिया किसमें, टू थाउजेंड और डिवाइडेड बाय सिक्सटी, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तो मेरे पास आंसर आया टू हंड्रेड अपॉन सिक्स, और ये हो गया टू से थ्री टाइम्स और ये हो गया हंड्रेड, तो मेरे पास आंसर आया hundred upon three metre पर मिनट। तो देखिए क्लास, ये नदी एक मिनट में कितना चलेगी, सौ मीटर, एक मिनट में कितना चलेगी, सौ metre upon three, hundred upon three. तो मेरे को पता करना है कि एक मिनट में कितनी वॉल्यूम गिरेगी, तो ये मेरा एक मीटर हो गया, एक मिनट में, तो एक मिनट के लिए अंदर मेरी लेंथ कितनी हो जाएगी, हंड्रेड बाय थ्री। तो मेरी यहाँ पे वॉल्यूम बिहेव करेगी, volume will be hundred by three for one minute, for length for one minute. तो एक मिनट में कितनी वॉल्यूम गिर जाएगी, तो ये देखिए L into B into H, L कितना है हंड्रेड अपॉन थ्री। फिर वापस कह रहा हूँ ये नदी एक मिनट में hundred by three that is thirty three point three three metre cover करेगी, तो वो उसकी वॉल्यूम निकाल दीजिए। ब्रेथ कितनी थी बेटा मेरे पास फोर्टी, हाइट कितनी थी मेरे पास थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल। चेक कर लीजिए एक बार, डायमेंशंस तो मैंने सही लिखे हैं, यस और नो। अगर मैंने डायमेंशन सही लिखे हैं तो प्लीज़ इसको मल्टीप्लाई कीजिए। ये मेरे पास मल्टीप्लाई करने के बाद आ गया forty into hundred, that will be four thousand metre cube. आपसे लीटर में पूछा है मीटर में पूछा है? ओके, आपसे सिर्फ इतना पूछा है कितना पानी गिरेगा। So this will be my answer. So with this we have completed this exercise. So class, हमने हमारी एक्सरसाइज 13.5 भी आज कंप्लीट कर ली है। So it's time to say goodbye. अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं so tell your friends to join our classes. It's time to say goodbye, take care.